नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग इकोनॉमिक्स की क्लासेस चालू किए हैं, लगातार पढ़ा उसमें क्लासेस हो रही हैं। अभी तक हमने कृषि से संबंधित कई सारे टॉपिक्स को कवर किया है, जिसमें कृषि का भारतीय कृषि का योगदान क्या है उसको हमने देखा, उसके बाद उसकी विशेषताएँ क्या हैं वो देखी, उसके बाद हमने ये देखा कि भारतीय कृषि का चरणबद्ध तरीके से या आर्थिक नियोजन के काल में विकास कैसे हुआ है, इन इन सभी टॉपिक्स को कवर किया। और कल पिछले कल हमने कृषि से संबंधित जो समस्याएँ होती हैं उसको हमने कवर किया था। आज हम एक नया टॉपिक कवर करेंगे जिसका नाम है भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण क्या हैं और उसमें हम सुधार कैसे करें। पर आगे बढ़ने से पहले हमने जो कल आपको क्वेश्चन दिया था, प्रश्न दिया था पाँच नंबर के उसमें पचास शब्दों में लिखने के लिए, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। प्रश्न ये था कि भारतीय कृषि से जुड़ी हुई समस्याओं, कृषि से जुड़ी समस्याओं में कौन सी आगत समस्याओं की बात की गई है, तो कृषि आगत से जुड़ी समस्याओं के निवारण हेतु सरकार द्वारा कौन-कौन से प्रयास किए जा रहे हैं, इसके बारे में आपको चर्चा करनी थी। इसका उत्तर लिखने के लिए एक छोटा सा इंट्रो बना देंगे, एक दो लाइन का, इससे ज़्यादा स्पेस होगा नहीं आपके पास पाँच नंबर के उसमें, मार्क, पाँच नंबर के प्रश्न में। तो एक छोटा सा इंट्रो बनाया जा सकता है कि आगत समस्याओं को ख़त्म करके सरकार, आगत समस्याओं को ख़त्म करके कृषि को आधुनिक बनाने में किसानों की आय दोगुनी करने के लिए उद्देश्य से सरकार द्वारा निम्नलिखित कदम उठाए जा रहे हैं। मतलब जो कदम सरकार उठा रही है आगत समस्याओं को ख़त्म करने के लिए, उनका उद्देश्य क्या है दरअसल कि कृषि को आधुनिक बनाना और किसानों की आय अल्टीमेटली दोगुनी करना, जो भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2022 तक हम किसानों की आय दोगुनी कर देंगे, है ना। अब इसमें जिस क्षेत्र में हमने देखा कि कृषि आगत से जुड़ी समस्याएँ क्या क्या है, वो हमने कल डिस्कस किया था कि बीजों में समस्या है, बुआई की तकनीक में समस्या है, उर्वरक में समस्या है, सिंचाई में समस्या है, ये सब हमने समस्याएँ डिस्कस की थी, है ना। तो अब उन्हीं समस्याओं के लिए सरकार क्या कर रही है वो आपको लिख देना है। जैसे बीज के लिए सरकार क्या कर रही है, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना की गई थी। राष्ट्रीय बीज निगम क्या करता है, जो मानक बीज होते हैं उनका निर्धारण करता है और उनको कृषकों तक पहुंचाता है अलग-अलग माध्यमों से, ठीक है, चाहे सहकारी, सहकारी मंडी हो चाहे ग्राम सेवक हो, इनके माध्यम से वो कृषकों तक पहुंचाने का प्रयास करता है। अगला जो बीज में प्रयास किया गया सरकार के द्वारा, द्वारा वो है प्रमाणिक बीजों को जारी करना। प्रमाणिक बीज मतलब स्टैंडर्ड बीज, जिनमें क्या है, दोष नहीं होता है, वो एक उच्च उत्पादकता वाले क्या होते हैं, बीज होते हैं। ऐसे ही जो एक आजकल नई तकनीक चल रही है वो है अनुवांशिक बीज। आनुवांशिक बीज मतलब कि बीजों के जीन्स में, बीजों के जीन्स में, जीन में उत्परिवर्तन किया जाता है। उस पर उत्परिवर्तन का उद्देश्य ये होता है कि हम बीज की क्या कर सकें, उर्वरता बढ़ा सकें या उत्पादकता बढ़ा सकें, पहली चीज़। दूसरी चीज़ वो आ, क्या बोल, जो वातावरणीय आवश्यकताएं होती हैं जैसे गेहूँ गेहूँ की फसल के लिए वातावरणीय आवश्यकता कैसी दशाओं की आवश्यकता पड़ती कि इसमें इतनी आर्द्रता हो, इतना टेम्परेचर हो, इतनी वर्षा हो, ये सब चीज़ों की आवश्यकता हो, उसमें कम में भी वो क्या कर सकते हैं, हमको अच्छा उत्पादन दे सके और गुणवत्ता बढ़ाई जा सके। ये सब आनुवंशिक बीजों को बनाए जाने का उद्देश्य होता है। अभी भारत की, भारत में आज की तारीख में देखें तो बीटी बैगन का क्या है उत्पादन चल रहा है और बीटी कपास क्या है का उत्पादन प्रारंभ होने वाला है, ठीक है। बीटी बैगन और बीटी कपास। <clears throat> बीटी क्या होता है, बैसिलस थोरेंजिएसिस, ये क्या होता है, एक जीन होता है, ये, ये एक माइक्रोब होता है, उसके जीन का यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगला आता है सिंचाई तकनीक। सिंचाई में क्या सुधार किया गया आगत आगत समस्याओं के तहत, तो सबसे पहले अभी 2015 में जो चलाई गई प्रधानमंत्री फसल सिंचाई योजना, उस प्रधानमंत्री फसल सिंचाई योजना के तहत कई सारे प्रयास किए किए गए, जैसे पर ड्रॉप मोर क्रॉप एक अभियान चलाया गया था, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, ऐसे ही अभियान छोटे छोटे चलाए जाते हैं सरकार के द्वारा अलग अलग समय पे। और दूसरा तकनीकी स्तर पे ड्रिप और स्प्रिंकल तकनीक तकनीक का विकास किया गया ताकि पानी की बचत हो सके और मैक्सिमम सिंचाई क्या सुनिश्चित की जा सके। इसके अलावा सरकार द्वारा बांध बोले तो डैम या स्टॉप डैम, छोटे छोटे जो डैम बांध होते हैं वो बनाए जा रहे हैं और सिंचाई की तकनीक सुविधाओं का विकास किया जा रहा है। उसके अलावा जो अगली समस्या थी आगत से जुड़ी वो थी उर्वरकों की समस्या। उर्वरकों की समस्या के समाधान के लिए सरकार क्या कर रही है, तो उर्वरकों की समस्या में एक समस्या जो हमने ऊपर देखी थी आगत में, वह था उर्वरकों का असंतुलित प्रयोग, ठीक है। असंतुलित प्रयोग इसलिए किया जाता है किसान द्वारा क्योंकि असल में उसको पता ही नहीं होता है कि उसके मृदा की गुणवत्ता किस प्रकार की है, उसके मृदा में किस प्रकार के रसायन अधिक हैं, किस प्रकार के रसायन कम हैं। तो सरकार ने इसके लिए एक योजना चलाई, मृदा स्वास्थ्य कार्ड। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का उद्देश्य ये, ये था कि किसान की जो खेत की मृदा है उसकी स्थिति क्या है। जैसे आपके हमारे शरीर में, मनुष्य के शरीर में अगर कोई बीमारी जाती है हम उसकी जांच करवाते हैं पैथोलैब में जा करके, ब्लड सैंपल दे करके, और उससे हमको पता चलता है कि इस चीज़ की कमी है, इस चीज़ की ये चीज़ ज़्यादा है, प्लेटलेट की कमी है, वाइट ब्लड सेल्स ज़्यादा है, इस टाइप से, है ना। दूसरा जो ये मृदा की, मृदा के लिए भी यही किया जाएगा। आप, आप वहाँ पे किसान क्या है सैंपल लेके जाएगा, मृदा का सैंपल लेके जाएगा, कहाँ पे कृषि जो किसान केंद्र होते हैं, कृषि विज्ञान केंद्र होते हैं, वहाँ पर सैंपल लेके जाएगा और उनके द्वारा बताया जाएगा कि आपकी मृदा में नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा है या कम है, फास्फोरस की मात्रा कैसी है, पोटास की मात्रा कैसी है, ये सब चीज़ें उसमें ह्यूमस कितना है, आर्द्रता कितनी है, ये सब चीज़ें बताई जाएंगी। जब ये चीज़ें आपको मृदा का पूरा स्वास्थ्य पता चल जाएगा तो उसके आधार पर आप उसमें क्या कर सकते हैं, उर्वरकों का प्रयोग कर सकते हैं। अगला आता है नीम कोटेड यूरिया। नीम कोटेड यूरिया क्या है, तो हमारे यहाँ पे जो यूरिया का प्रयोग किया जाता था पहले, अभी 2015-16 के पहले अगर आप चले जाएंगे तो यूरिया का प्रयोग सामान्य तौर पे कहाँ होना चाहिए, कृषि पे होना चाहिए उर्वरक के रूप में। पर यूरिया का दरअसल प्रयोग हो कहाँ रहा था, कृषि के अलावा अन्य उसमें उद्योगों में, ठीक है। आपकी डेयरी इंडस्ट्री जो चलती है पूरी, उसमें दूध में मिलावट के तौर पर प्रयोग किया जा रहा था, ठीक है। तो सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए क्या किया, नीम में क्या, सॉरी उसमें यूरिया में क्या कर दिया, नीम की कोटिंग कर दी। कोटिंग का मतलब क्या होता है, एक परत चढ़ा देना, ठीक है। तो यूरिया के दानों में नीम की एक परत चढ़ा दी, नीम के रस की एक परत चढ़ा दी। इससे क्या हुआ, उधर पे जहाँ पे दूसरी इंडस्ट्रीज में उसका प्रयोग हो रहा था प्योर यूरिया का, वो प्रयोग रुक गया। और साथ ही साथ इससे क्या हुआ, नीम तो स्वयं एक क्या होता है, एंटी माइक्रोबियल होता है या खरपतवारनाशी होता है, तो उस उससे क्या हुआ, जो यूरिया की वो थी क्षमता थी वो भी उसमें वृद्धि हुई, ठीक है। ये उर्वरकों में प्रयोग किया। और अगला प्रयोग जो हुआ उर्वरकों में, वो एक बहुत अच्छा प्रयोग है, मध्य मध्य प्रदेश में काफ़ी सफल रहा, सिक्किम में देखने को मिलेगा आपको बहुत अच्छे में ये। यह है जैविक कृषि का प्रयोग, <clears throat> जैविक कृषि है जैविक खाद का प्रयोग, ठीक है। अगला आता है बुआई संबंधित समस्याएँ। बुआई संबंधित समस्याओं में क्या समस्याओं के समाधान के लिए क्या किया गया, तो कृषि यंत्रीकरण को बढ़ावा दिया गया। बुआई संबंधी समस्या में हमने क्या देखा था कि पुरातन तकनीकों का प्रयोग किया जा रहा है, सरकार ने इसके लिए क्या किया, कृषि यंत्रीकरण को बढ़ावा दिया। तो इस प्रकार से पचास शब्दों में इस, इस चीज़ को लिखा जा सकता था। प्रयास कीजिएगा आप लोग लिखने का पुनः। इसके अलावा इसका जो कंक्लूजन देंगे इस तरीके से कुछ दिया जा सकता है कि इस प्रकार सरकार द्वारा आगत समस्याओं को समाप्त करके कृषि को लाभ का व्यापार बनाया जा रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण, जो आज का हमारा टॉपिक है इसको डिस्कस करते हैं। भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण क्या हैं या उसके तत्व क्या हैं, तो इसको हम तीन आधारों पर देखेंगे। संस्थागत कारण क्या है, तकनीकी कारण क्या है और मानवीय कारण क्या है, ठीक है। संस्थागत, तकनीकी और मानवीय कारण क्या है। सबसे पहले आते हैं संस्थागत कारणों में। संस्थागत कारणों में जो पहला कारण आता है वो है मध्यस्थों की अधिकता। मध्यस्थों की अधिकता मतलब कि जो आढ़तीय होते हैं, जो कमीशन एजेंट होते हैं, ये जो मंडी और सहकारी मंडियों में बैठे होते हैं, किसान की उपज को सरकार तक मतलब सहकारी मंडी तक पहुंचने के पहले ये खरीद लेते हैं और फिर ये सरकार को बेचते हैं। ये लोग जो होते हैं क्या होते हैं, मध्यस्थ होते हैं, ठीक है। तो इनकी अधिकता हमारे यहाँ पे समझ, हमारे यहाँ की कृषि के पिछड़ेपन का कारण बनती है। क्यों? क्योंकि किसान को अपनी उपज का पूर्ण दाम नहीं मिल पाता है, ठीक है। अगला आता है जोत का छोटा आकार। इस चीज़ को हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि जोत का आकार हमारे यहाँ पे कैसा है। तो हमारे यहाँ पे जो टोटल कृषि जोत है उसको अगर देश की पॉपुलेशन से औसत निकालेंगे तो मात्र पॉइंट वन हेक्टेयर बचती है, पर अगर देश के किसानों से औसत निकालेंगे तो भी मात्र one point one five hectare ही बचती है। तो औसत जोत कृषि जोत आकार हमारे यहाँ पे क्या है, बहुत ही सीमित है, ठीक है। तीसरा आता है शोषणकारी काश्तकारी प्रथा। काश्तकारी व्यवस्था क्या होती है, हमने एक शब्द सुना होगा, गांव क्षेत्र से अगर आप संबंध रखते हैं तो बटाईदार होते हैं, ठीक है। बटाईदार व्यक्ति कौन होता है कि जो कृषक मजदूर, जो ऐसे कृषक लोग होते हैं कुछ जिनके पास अपनी ज़मीन नहीं होती है, तो वो क्या करते हैं, बड़े कृषकों की ज़मीन को क्या ले लेते हैं, बटाई में ले लेते हैं, आधे हिस्से में ले लेते हैं और उस पर क्या करते हैं, कृषि करते हैं, और दोनों लोग क्या करते हैं, उसका जो लागत आती है उसको बराबर बराबर हिस्सों में बांट लिया जाता है, ठीक है। तो अब इस समस्या, इस प्रथा में दिक्कत क्या जाती है कि जो काश्तकार रहता है, जो बटाईदार रहता है, उसको बिना बताए बिना सूचित किए हुए कभी भी किसी भी सीजन में, रबी या खरीफ सीजन में निकाल दिया जाता है, ठीक है। और वो वहाँ पे काश्तकार जो है लग, लग कई वर्षों से काम कर रहा होता है, पंद्रह वर्ष, बीस वर्ष, पच्चीस वर्ष से काम कर रहा होता है, पर उसको उसको भूमि में कोई अधिकार नहीं होता है, ठीक है।
तो ये समस्याएँ जाती हैं और उसको क्या है, फसल का बराबर जैसे वो उसमें कृषि कर रहा है, भले कृषक की ज़मीन है पर उसमें कृषि कर रहा है, लंबे समय से करता आ रहा है, तो उसको पचास परसेंट का उसमें हिस्सा मिलना चाहिए था, पर वो भी नहीं मिलता है। तो ये एक शोषणकारी काश्तकारी प्रथा है, ठीक है। अगली समस्या आती है तकनीक, तकनीकी, तकनीकीगत समस्या। उसमें क्या आता है, उन्नत खाद बीज रसायन का अभाव। जस्ट अभी हमने ऊपर डिस्कस किया कि सरकार वो प्रयास कर रही है, ठीक है, लेकिन वो प्रयास क्या है, जितनी आवश्यकता है उतने नहीं है, ठीक है। तो उसमें क्या समस्या आती है, उन्नत उर्वरक नहीं है, बीज नहीं है और रसायन खरपतवार नाशी वगैरह जो होते हैं वो सब हमारे यहाँ पे उन्नत मात्रा में उपलब्ध नहीं है, ठीक है। अगला है वर्षा पर निर्भरता। हमने देखा है कि हमारे यहाँ पे जो सिंचाई का कुल सिंचित भूमि है, ये सब हमने ऊपर डिस्कस किया समस्या में कि कुल सिंचित भूमि हमारे यहाँ पे अड़तालीस प्रतिशत है, शेष भूमि हमारे क्या है, असिंचित है। तो जो असंच-, असिंचित भूमि वाले लोग हैं वो सब क्या है, किसान जो है वो वर्षा पर निर्भर रहते हैं, है ना। अगली समस्या है आधुनिक उपकरण नहीं। हमने देखा अगर आप वहाँ पे इजराइल, जापान और अमेरिका में देखेंगे कृषि के आधुनिकीकरण को, तो हमारा देश जो है उस मामले में बहुत पीछे है, ठीक है। हमारा देश उस मामले में बहुत पीछे है। कृषि के आधुनिकीकरण को हम उतना ज़्यादा महत्व नहीं दे रहे हैं, उपकरणों का प्रयोग उतना ज़्यादा नहीं किया जा रहा है, अभी सिर्फ ट्रैक्टर पे ही काम चल रहा है हमारा। अगली समस्या है वित्त की अनुपलब्धता। वित्त की अनुपलब्धता के संबंध में हमने जब समस्याएँ डिस्कस की तब भी हमने देखा था कि जो टोटल इनको साख मिलता है, ऋण मिलता है, उसका चालीस परसेंट कहाँ से आता है, गैर संस्थागत स्रोत से आता है। मतलब गैर संस्थागत स्रोत मतलब साहूकार, महाजन, सेठ लोग ये शोषण करते हैं, पंद्रह से बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट ब्याज वसूलते हैं। दूसरा, सरकार की तरफ से जो यहाँ पे निवेश किया जाना चाहिए था वो बहुत कम किया जा रहा है, खास करके उद्योग और सेवा क्षेत्र के कंपेयर में कृषि में निवेश अत्यंत निम्न है, है ना। अगली समस्या है तकनीकी का समस्या जो पिछड़ेपन का कारण बनती है, वो है त्रुटिपूर्ण विपणन प्रणाली। क्या है समस्या अगली? त्रुटिपूर्ण विपणन प्रणाली। इसमें क्या होता है, अब किसान का क्या है, अपने अपनी फसल, फसल का उत्पादन करता है, उसके बाद वो सहकारी मंडी में लेके जाएगा, वहाँ पे उसको उसका उचित दाम नहीं मिलता, एमएसपी के तहत उसको कई बार फसल नहीं बिक पाती है, ठीक है, अढ़ाती है उसमें बीच में आ जाते हैं मध्यस्थ वगैरह जो खरीद लेते हैं, पहली समस्या हो जाती है। तो यही सब क्या है इसके भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण है, कौन से वाले, तकनीकीगत कारण। अगला आता है मानवीय कारण, जिन वो कारण जिनके लिए मानव उत्तरदायी है कृषि के पिछड़ेपन के लिए। तो पहली समस्या जो सबसे बड़ी समस्या है वो देश में हमारी लगभग सभी समस्याओं का कारण बनती जा रही है, वो है जनसंख्या का अत्यधिक दबाव। हम 130 करोड़ लोग हैं, उस 130 करोड़ लोग में से हमको पता है कि लगभग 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 70% क्या है, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से क्या है, कृषि पर निर्भर है। उसमें से भी टोटल देश के जो रोजगार जा रहा है, तिरालीस प्रतिशत देश का रोजगार कहाँ से मिल रहा है, कृषि से आ रहा है। मतलब मानवीय दबाव जो है कृषि पर अत्यधिक अत्यधिक है, ठीक है, बहुत ज़्यादा है।
अगली समस्या जो है यहाँ पे मानवीय कारण मानवीय कारण जो बनता है पिछड़ेपन का, वो है निर्वाह कृषि। अब जैसा आपको पहले से पता है कि जो हमारे यहाँ पे छियासी प्रतिशत कृषक हैं, उनके पास दो हेक्टेयर और उससे कम भूमि है। अब जिन कृषकों के पास दो हेक्टेयर उससे कम भूमि है तो सीधी सी बात है वो सिर्फ निर्वाह कृषि ही करने वाले हैं, वो सिर्फ निर्वाह कृषि ही करने वाले हैं, ठीक है। मतलब कि ऐसी कृषि जिसमें उनका स्वयं का जीविकोपार्जन हो सके, ठीक है। अगली समस्या जो आती है कि जो कृषि के पिछड़ेपन का कारण बनती है वो है मानवीय मानवीय उसमें आधुनिक कृषि का ज्ञान नहीं होना, ठीक है। अब उसमें कृषि के क्षेत्र में नई नई आधुनिक तकनीकें आ रही हैं, लगातार आ रही हैं, ठीक है। पर हमारे यहाँ दिक्कत क्या है कि हम कृषि शिक्षा को बढ़ावा नहीं देते हैं, कृषि के क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा नहीं देते हैं, किसानों को उस चीज़ का ज्ञान ही नहीं होता है। तो जो आधुनिक तकनीकें आती हैं उन वो हमारे लिए क्या होती जाती हैं, एक तरीके से अछूती हो जाती हैं, हमको उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे पॉली हाउस वगैरह जो आती हैं तो क्या है, कुछ वातावरणीय कंडीशंस हम स्वयं निर्मित कर सकते हैं, उसमें फसल का उत्पादन कर सकते हैं, पर हम इन सब चीज़ों का क्या है प्रयोग नहीं करते हैं, इन चीज़ों को महत्व नहीं देते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ कृषि शिक्षा को उतना महत्व नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो ये क्या थे, भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण थे। अब आता है इन कारणों को या इन समस्याओं को समाप्त कैसे किया जाए, उसके लिए सुधार हेतु सुझाव क्या हैं, ठीक है, उनको डिस्कस करते हैं अभी। तो इसमें इसको इसको भी हम तीन तरीके से देखेंगे, कुछ संस्थागत सुधार देखेंगे, कुछ तकनीकी सुधार देखेंगे, कुछ अन्य सुधार देखेंगे, ठीक है। जो हमने जिस तरीके से हमने कारण देखे थे पिछड़ेपन के, उसी तरीके से हमने सुधार देखना है। संस्थागत कारण में क्या था, पहले हमने समस्या समस्या जो पहली देखी थी पिछड़ेपन के कारण में, पहला संस्थागत कारण देखा था हमने, वो था मध्यस्थों का उन्मूलन। हमने क्या देखा, मध्य मध्यस्थों की समस्या थी तो उसका समाधान क्या हो जाएगा, मध्यस्थों का उन्मूलन कीजिए। मध्यस्थों का उन्मूलन कैसे करेंगे आप, ठीक है। जैसे अभी क्या हुआ, सरकार ने कृषि कानून लेके आई, तीन कृषि कानून लेके आई, उनमें से एक कृषि कानून किस चीज़ पर डील करता है, आढ़तियों से डील करता है, ठीक है। कि आढ़ती जो हैं बीच में जो कमीशन एजेंट हैं, जो किसान की फसल पहले खरीदते हैं फिर उसको सरकार को बेचते हैं, ठीक है। इस समस्या को सरकार ने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, ठीक है। तो ये मध्यस्थों का उन्मूलन हो गया। काश्तकारी सुधार कीजिए। काश्तकारी सुधार कैसे करेंगे आप, जैसे क्या हुआ, जमींदारी व्यवस्था थी, महालवाड़ी व्यवस्था थी, ये सब समस्याएं हमारे यहाँ पे वहाँ पे पहले से विद्यमान थी जहाँ आज़ाद देश हमारा आज़ाद हुआ, उसके लिए बाकायदा कानून बनाए गए, विधान बनाए गए और उस समस्या को समाप्त किया गया, ठीक है। वैसे ही काश्तकारी सुधार किए जाने चाहिए कि बटाईदार जोतदार जो होता है उसको अब उस भूमि में क्या मिल सके, बराबर का हिस्सा मिल सके, पचास परसेंट की उसकी भागीदारी होनी चाहिए कुल उत्पादन में, ठीक है। तो ये सरकार द्वारा प्रयास किया जाना चाहिए विधान बना करके। अगला जो इसमें आता है संस्था का सुधार में, वो है लगान का नियमन। हमने आपसे डिस्कस किया कि जो टोटल वो जाती है, टोटल क्या बोलना चाहिए उसको, ऋण जाता है उसका 40 परसेंट कहाँ जा, कहाँ से जाता है? संस्थागत स्रोत से जाता, गैर संस्थागत स्रोत से जाता है। गैर संस्थागत स्रोत वाले जो लोग होते हैं वो उसमें 20 से 25 परसेंट की क्या वसूलते हैं? ब्याज वसूलते हैं। इससे क्या होता है? किसान का अल्टीमेटली शोषण होता है। तो सरकार को इसके लिए क्या प्रयास किया जाना चाहिए? लगान का नियमन। जैसे क्या है, संस्थागत स्रोत में क्या है, संस्थागत में स्रोत में एक नियम है कि भाई जो बैंक वगैरह हैं वो क्या है, किसानों के लिए जो ऋण देंगे वो पाँच से छः प्रतिशत सात प्रतिशत के मध्य दे देंगे। वैसे इनके लिए भी नियम बनाया जाना चाहिए गैर संस्थागत स्रोत वाले लोगों के लिए, साहूकार महाजन के लिए, ठीक है। अगला प्रयास क्या किया जाना चाहिए? हथबंदी और चकबंदी। हमने देखा हमारे यहाँ पे अगला टॉपिक जो हमारा कल रहेगा वो रहेगा भूमि सुधार, जिसमें हम हथबंदी चकबंदी पढ़ेंगे अच्छे से। अब ये क्या था, हमारा देश आज़ाद हुआ, उसमें ज़मींदारी प्रथा चल रही थी। ज़मींदारी प्रथा का सिंपल से मतलब था, अगर सामान्य तौर पे देखा जाए तो, कि जो बड़े-बड़े ज़मींदार लोग थे, किसान लोग, तो उनके पास ज़मीन अत्यधिक मात्रा में थी, ठीक है। किसी के पास 500 एकड़, 200 एकड़, 250 एकड़, इस प्र, इस प्रकार से ज़मीन थी। सरकार ने क्या किया, कानून कानून माध्यम से ज़मींदारी प्रथा खत्म करते हुए कानूनीगत तरीके से कि ज़मीन पे अपर कैप लगा दिया। अपर कैप मतलब आप इससे ज़्यादा ज़मीन नहीं रख सकते हैं अपने पास। जैसे सरकार ने बोल दिया कि आप 50 प्रति कोई भी किसान 50 एकड़ ज़्यादा भूमि नहीं रख पाएगा, मतलब आपके पास अगर कोई एक्स्ट्रा ज़मीन है तो उसको आपको सरकार को देना पड़ेगा और सरकार उसको क्या कर देगी, सभी सभी किसानों के मध्य, वो किसान जिनके पास ज़मीन नहीं थी उनके मध्य क्या कर देगी, आपस में वितरित कर देगी। ये हथबंदी होती है। चकबंदी क्या होती है? अब अब जैसे समझो इस चीज़ को कि छोटे कोई एक छोटा किसान है, ठीक है, कोई एक ये कोई ये कोई गांव है, यहाँ पे कोई एक छोटा किसान रहता है, उसकी ज़मीन का एक टुकड़ा लगभग आधा हेक्टेयर यहाँ पे है और आधा हेक्टेयर यहाँ पे है, ठीक है। मतलब हो ज़मीन किसके कितनी रही उसके पास टोटल एक एकड़ हो रही है, ठीक है। एक एकड़ ज़मीन कोई ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन उसकी ज़मीन क्या है, गाँव के एक आधे हिस्से में, एक हिस्से में दूसरी तरफ आधे हिस्से है आधी है और दूसरे हिस्से में आधी है, ठीक है। तो इसके लिए सरकार ने क्या प्रावधान बनाया चकबंदी के तहत कि हम इस किसान को क्या कर देंगे, यहीं पे इसके आधे एकड़, ये जो ज़मीन आधे एकड़ यहाँ थी तो विधान के माध्यम से उसको आधे एकड़ की ज़मीन यहाँ अलॉट करेंगे, मतलब उसकी टोटल एक, एक एकड़ ज़मीन यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। ये आधे एकड़ की ज़मीन दूसरे किसी किसान को अलॉट कर दी जाएगी जिसकी ज़मीन इधर रही होगी या कहीं और रही होगी, ठीक है। तो मतलब छोटे-छोटे भूमि के टुकड़ों को मिला करके एक बड़ा भूमि का टुकड़ा बना दिया जाएगा। ये सिंपल सी बात थी इसमें चकबंदी में, ठीक है। अगला है सहकारी कृषि। इसके तहत क्या सुधार किया गया, तो सरकार, सरकार के द्वारा ये प्रयास किया गया कि जो छोटे-छोटे किसान हैं ना, एक ही मतलब आसपास में जो किसान रहते हैं कि इनके पास आधा एकड़ है, किसी के पास एक एकड़ ज़मीन है, इनकी क्या है अलग-अलग खेती करते हैं। अलग-अलग खेती करने से होता है क्या, अल्टीमेटली इनकी लागत बढ़ती है, उतना उत्पादन होता नहीं तो फ़ायदा उतना होता नहीं है। तो सरकार ने बोला कि ये सभी किसान एक हो जाएँ, मतलब कोलैब कर लें, ये आपस में अपनी ज़मीन इकट्ठा कर लें और उस पर एक साथ खेती करें, और बाद में उसमें जो उत्पादन होगा उस उत्पादन के या जो उत्पाद निकलेगा उसमें लाभ जो मिलेगा उस लाभ को आपस में बांट लें अपने शेयर के हिसाब से, अपने इन्वेस्टमेंट के शेयर के हिसाब से बांट लें, है ना। बस इसमें करना क्या होगा, इनको अपनी ज़मीन, अपनी पूंजी, अपनी मजदूरी, ये सब क्या है बराबर मात्रा में सबको लगानी होगी, ठीक है।
ये क्या हो गया, सहकारी कृषि का कॉन्सेप्ट हो गया। तो हमने क्या देखा, कृषि के पिछड़ेपन में सुधार कैसे किया जाए संस्थागत रूप से। अगला आता है आप तकनीकी रूप से कैसे सुधार करेंगे। तो हमने वैसे पहले देखा, इस चीज़ को पहले भी डिस्कस किया कि उन्नत बीज का प्रयोग कीजिए, प्रमाणिक बीजों का प्रयोग कीजिए, आनुवांशिक बीजों का प्रयोग कीजिए, मानकीकृत बीजों का प्रयोग कीजिए, सरकार के द्वारा जो बीज भंडार गृहों से निष्कासित किए जाते हैं, ठीक है, निकाले जाते हैं। दूसरा क्या है, संतुलित रासायनिक खाद का प्रयोग कीजिए। संतुलित रासायनिक खाद का प्रयोग कैसे किया जाएगा इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया ऊपर वाले उत्तर में कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड के माध्यम से आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी मृदा में किन किन रसायनों की कमी है, उसके आधार पर आप क्या कर सकते हैं, रसायनों का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अगला आता है इसमें वैज्ञानिक कृषि को बढ़ावा दीजिए। वैज्ञानिक कृषि मतलब सीधी सी बात है, जो कृषि के क्षेत्र में आर एन डी हो रहा है, ठीक है, रिसर्च एवं अनुसंधान हो रहा है, शोध एवं अनुसंधान हो रहा है, उन सब तकनीकों का प्रयोग विज्ञान के, उन सब वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग कृषि के क्षेत्र में किया जाना चाहिए, ठीक है। अगला तकनीकी सुधार क्या है, यंत्रीकरण। कृषि के यंत्रीकरण को अत्यधिक जोर दिया जाना चाहिए। इससे क्या होता है, कृषि आधुनिक होती है, कृषि की उत्पादकता, कृषि में उत्पादकता बढ़ती है और किसान की लागत में कमी आती है अल्टीमेटली, ठीक है। हमको यही भी, यही तो चाहिए हमको। और वही उन्नत उपकरण, यंत्रीकरण से क्या होगा, उन्नत उपकरण आएंगे, वही पॉइंट को रिलेटेड लगभग लगभग है। अगला आता है जो पिछड़ेपन के सु, के सुधार के संबंध में, वो है अन्य सुधार, जिसमें क्या है करना है हमको, वित्त वित्त की व्यवस्था करनी है। हमने देखा था ऊपर पिछड़ेपन के कारणों में वित्त का अभाव है, तो वित्त की व्यवस्था कीजिए। वित्त की व्यवस्था के लिए सरकार क्या कर सकती है, या यूँ कहे कि सरकार अभी कर क्या रही है, ठीक है। तो दो काम कर रही है मुख्यतः, एक केसीसी चल रहा है, ठीक है, किसान क्रेडिट कार्ड। किसान क्रेडिट कार्ड के तहत क्या होता है, ये स्कीम उन्नीस सौ अंठानवे से चालू की गई थी। इसके तहत क्या होता है कि प्रत्येक किसान का एक क्या बनाया जाता है, बही खाता या कार्ड बना दिया जाता है। उसके तहत वो किसी भी वाणिज्यिक या सहकारी बैंक आदि में जा कर के वहाँ से ऋण ले सकता है निम्न ब्याज दरों पर, ठीक है। अगले उसको अगले एक वर्ष में उसको चुकाना होता है, भरपाई करनी होती है उसकी, पर उसके क्या है, सीजन के लिए, खरीफ सीजन के लिए, रबी सीजन के लिए जो कृषि में निवेश करना होता है, उसको पूंजी लगानी होती है, उसकी व्यवस्था हो जाती है यहाँ से, ठीक है, वित्त के अभाव में। अगली जो, अगला जो सुधार किया जाना चाहिए वो है बाजार व विपणन में। बाजार व विपणन के में सुधार के लिए किसान अ, सरकार के द्वारा अभी कृषि कानून को लागू किया गया। उनमें से एक, एक जो सेक्टर वो किस चीज़ से डील करता है, बाजार विपणन से, जिसमें क्या देता है वो कृषकों को भंडारण की सुविधा देता है, भंडारण का अधिकार देता है, वो कितना भी भंडारित कर सकते हैं अपने पास, ठीक है। इसके अलावा क्या सुधार किया जाना चाहिए, बाजार में क्या करना है, जैसे अगर मान लो कोई किसान है, कोई छोटे किसान, जैसे मान लो हमारे यहाँ पे छियासी प्रतिशत किसान क्या है, बहुत छोटे हैं, दो हेक्टेयर से कम वाले हैं। ये लोग क्या है, सरकार के पास जाकर के अपनी फसल को नहीं बेच सकते। क्यों? क्योंकि इनके पास जो उत्पादन होता है वो निर्वाह उनके जीविकोपार्जन के लिए ही पर्याप्त होता है, बस हो गया। लेकिन अगर फिर भी अगर थोड़ा बहुत वो उत्पादन ज़्यादा करते हैं तो वो किसान के सरकार के सिस्टम पे जा कर के नहीं बेच सकते हैं, क्योंकि वो प्रक्रिया बहुत क्या है, जटिल है। तो वो क्या करेगा, खुले मार्केट में जाके बेच देगा। अब यहाँ पे समस्या क्या होती है, खुले मार्केट में उसको एमएसपी के अनुसार क्या है, दाम नहीं मिलता है। तो इसके लिए सरकार को क्या किया जाना चाहिए, उस दा, दाम की भरपाई की जानी चाहिए या इनसे डायरेक्ट क्या है, फसल को खरीदना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट फसल नहीं कर पा रहे हैं, दाम की भरपाई कीजिए। तो इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने एक बहुत अच्छी योजना चलाई थी। उस योजना का नाम था भावांतर भुगतान योजना। क्या? भावांतर भुगतान योजना। इसके तहत क्या किया गया कि जो छोटे किसान रहते हैं वो खुले बाजार में अगर अपनी फसल को बेचते हैं और उनको उतना दाम नहीं मिलता जितना सरकार ने फिक्स किया हुआ है, मतलब एमएसपी के तहत जो रेट फिक्स किया हुआ है, तो फिर सरकार के सरकार ने यहाँ पे जिम्मेदारी ये ली कि हम जो बचा हुआ दाम है उसकी भरपाई करेंगे। जैसे अगर आपका दो हज़ार रुपये गेहूँ का दाम चल रहा है एमएसपी के तहत और बा, खुले बाज़ार में आपकी फसल अठारह सौ रुपये में बिकी गेहूँ, तो दो सौ रुपये का जो ये अमाउंट बचा है उसकी भरपाई सरकार आपके बैंक खाते में कर देगी। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। ऐसे ही विपणन व्यवस्था में सुधार किया जाना चाहिए। अगला जो सुधार आता है वो है सिंचाई के क्षेत्र में किया जाना चाहिए। सिंचाई के क्षेत्र में कैसे सुधार होगा इस बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, सरकार ने क्या-क्या प्रयास कर रही है। और अगला जो इसमें सुधार आता है सुझाव हेतु, सुझाव हेतु सुधार है वो क्या है, एमएसपी पे। एमएसपी पे क्या किया जाना चाहिए, ठीक है। हमने क्या देखा, इस पे को हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि अभी जो एमएसपी चल रहा है बाईस फसलों के लिए वो डेढ़ गुना चल रहा है। कितना? डेढ़ गुना। मतलब लागत लागत जो मूल्य होता है, लागत मूल्य मतलब क्या होता है, कृषि में जो खर्चा आया है उसका डेढ़ गुना क्या है सरकार देती है। स्वामीनाथन आयोग जो कृषक आयोग था 2004 का, उसने किस कितना कितने की अनुशंसा की है, दो गुने की अनुशंसा की है, ठीक है। तो हम हमको पता चल गया कि कृषि का, कृषि के तहत जो एमएसपी दिया जा रहा है वो क्या है, निम्न है। इसलिए सरकार को इसके तहत क्या प्रयास किया जाना चाहिए, एमएसपी को बढ़ाया जाना चाहिए ताकि किसान को अपनी उपज का एक उचित दाम मिल सके, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसके तहत हमने क्या डिस्कस किया, भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के कारण और उन कारणों में सुधार कैसे किया जाए। अब आते हैं आज के प्रश्न पर। आज का प्रश्न क्या है, तो आज का आप लोग अपना प्रश्न लिखिए। यहाँ पे मैं फाइल में टाइप नहीं कर पाया हूँ, जिसको कल टाइप करके उत्तर दे दिया जाएगा। प्रश्न लिखिए आप लोग। प्रश्न रहेगा आपका कि कृषि किस प्रकार औद्योगिक विकास में सहायक सिद्ध होती है, चर्चा कीजिए। कृषि किस प्रकार औद्योगिक विकास में सहायक सिद्ध होती है, चर्चा कीजिए, ठीक है। ये पाँच नंबर का प्रश्न रहेगा, मतलब पचास से साठ शब्दों में आपको इसका उत्तर लिखना है, ठीक है। आज का वीडियो इस क्लास का यहीं पे ख़त्म होता है।
वीडियो ख़त्म करने के पहले दो चीज़ें जानकारी दे देता हूँ। मत अपना दर्पण क्लासेस की तरफ से प्री का प्री का क्ला, क्लास या प्री का बैच चल रहा है, इसमें यूट्यूब चैनल में डेली प्रतिदिन पच्चीस क्वेश्चन का डिस्कशन किया जाता है आप आपके साथ। और दूसरा यहाँ पे मेंस का डिस्कशन भी चल रहा है, जिसमें मेंस में आंसर राइटिंग कैसे की जानी चाहिए और वो प्रश्न जो हमारे टेलीग्राम चैनल में सुबह उपलब्ध करवाए जाते हैं उन्हीं का डिस्कशन किया जाता है उसमें, ठीक है। तो आप उनको भी देख सकते हैं, उनसे भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।